एडवोकेट प्रोटेक्शन एक्ट का जो बिल है उसका ड्राफ्ट तैयार कर लिया गया है। ये हमारे लिए बहुत ही खुशी की बात है और यह video law students, law teacher और एडवोकेट्स के लिए देखना बहुत महत्वपूर्ण है, इसलिए इस वीडियो को आगे शेयर भी कर दें।
वीडियो को देखने से पहले आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और जो साइड में आपको बेल आइकॉन दिखाई दे रहा है उसको भी प्रेस कर दें ताकि आपको हमारी न्यू न्यू वीडियोज़ मिलती रहे।
कुछ समय पहले बार काउंसिल ऑफ इंडिया ने सेवन मेंबर्स की एक कमेटी बनाई थी और उस कमेटी के मेंबर्स को कहा गया था कि जल्द से जल्द एक बिल बनाएं जिसमें कि एडवोकेट्स के प्रोटेक्शन की बात हो, क्योंकि हम लगातार देखते आ रहे हैं कि एडवोकेट्स के ऊपर लगातार हमले हो रहे थे। कोई एडवोकेट को गाली दे देता तो कोई अधिवक्ताओं के साथ मारपीट कर देता। इन्हीं सब चीज़ों को देखते हुए माननीय बार काउंसिल ऑफ इंडिया ने यह निर्णय लिया कि जल्द से जल्द एडवोकेट प्रोटेक्शन एक्ट बने और पूरे देश में इसे लागू करवाया जाए। तो अभी एडवोकेट प्रोटेक्शन एक्ट का जो बिल है उसका ड्राफ्ट तैयार कर लिया गया है। तो हम ये जानेंगे कि उस बिल के ड्राफ्ट में एडवोकेट्स को सुरक्षा देने के लिए वो कौन-कौन से मुख्य बिंदु हैं, उनको हम एक-एक करके समझेंगे। इस बिल का नाम है एडवोकेट्स प्रोटेक्शन बिल 2021 और इसमें कुल 14 सेक्शंस हैं। इस विधेयक में अधिवक्ताओं के खिलाफ किए गए हिंसा के कृत्य की परिभाषा को विस्तृत करता है, जैसे कि उत्पीड़न, जबरदस्ती, हमला, आपराधिक बल या अधिवक्ताओं के रहने या काम करने की स्थिति को प्रभावित करने वाली धमकी, किसी भी नुकसान की चोट, अदालतों के भीतर जीवन के लिए खतरा या अन्यथा किसी वकील के किसी विशेष अधिकार, संचार या सामग्री को प्रकट करने के लिए जबरदस्ती और अपना वकालतनामा वापस लेने के लिए या अदालत के सामने पेश होने, कार्य, याचना करने से रोकना, किसी भी संपत्ति या दस्तावेजों को कोई नुकसान या क्षति या ऐसी सामग्री जो इस तरह के अधिवक्ता को कानून के तहत पुराने के लिए बाध्य है, न्यायिक और अर्धन्यायिक कार्यवाही के दौरान अपमानजनक भाषा का उपयोग। इसमें यह सब अगर कोई व्यक्ति जानबूझकर किसी अधिवक्ता के साथ ऐसा कृत्य करता है तो यह उस व्यक्ति का अपराध होगा और ऐसा अपराध करने वाले व्यक्ति के लिए दंड का भी प्रावधान किया गया है इस बिल में। और इसके अलावा बिल में कहा गया है कि गंभीर चोट को छोड़कर ऐसे अपराधों की सजा कम से कम छः महीने के लिए कारावास, जिसे पाँच साल तक का कारावास बढ़ाया जा सकता है और इसके साथ एक लाख तक का जुर्माना हो सकता है अगर कोई व्यक्ति किसी अधिवक्ता के साथ ऊपर दिए कृत्य करता है तो। और यदि इस अधिनियम के तहत कोई व्यक्ति दूसरी बार ऐसा अपराध करता है तो ऐसे अपराधी को कम से कम एक वर्ष की अवधि के लिए कारावास, जिसे दस साल तक के कारावास तक बढ़ाया जा सकता है। विधेयक के कई अन्य प्रमुख बिंदुओं में कहा गया है कि मामले की जांच एक पुलिस अधिकारी द्वारा की जाएगी जो कि पुलिस अधीक्षक यानी एसपी से नीचे रैंक का नहीं होगा और इन मामलों की एफआईआर दर्ज होने की तारीख से तीस दिनों के भीतर पूरा किया जाएगा और अधिवक्ताओं को पीड़ित होने की धमकी के तहत हिंसा के कृत्य के लिए पुलिस सुरक्षा प्रदान की जाएगी और अधिवक्ता का यह अधिकार होगा कि उसको पुलिस प्रोटेक्शन मिले।